हेलो फ्रेंज स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज हम करेंगे प्रश्ण उत्तर वसंत कक्षा आठ पार्टनो कबीर की साखियां जिसके लिखक हैं कबीर दोस्तों प्रश्ण अब्यार शुरू करने से पहरे मैं आपको बता दू कि कक्षा आठ से संबंदित अन्य पार्ट के प्रश्ण उत्तर हमने हमारे यूट्यूब चैनल पर अप्लोड कर रखे हैं आप उन्हें हमारे यूट्यूब के वीडियो पर जा करके देख सकते हैं तो चलिए दूस्तों देखते हैं इस पार्ट के पहले प्रश्ण को प्रश्ण प्रश्ण एक तलवार का महत्व होता है मयान का नहीं उक्त उधारन से कबीर क्या कहना चाते हैं पश्ट कीजिए उत्तर तलवार का महत्व होता है मयान का नहीं इस उधारन से कबीर कहना चाते हैं कि जैसे हम तलवार लेना चाहें तो उसको धार देकर उसका मोल भाव करें उसका मयान कितना भी सुन्दर क्यूं नहीं हो उसकी और हम ध्यान नहीं देते ठीक वैसे ही जैसे सादू संतों के ज्ञान की महत्ता होती है उनकी जाती से किसी को कोई मतलब नहीं होता प्रश्ण दो पाठ की तीसरी साखी जिसकी एक पंक्ती है मनवा तो दहु दिसी फिरे यह तो सुमिरन नाही के द्वारा कबीर क्या कहना चाहते है उत्तर मनवा तो दहु दिसी फिरे यह तो सुमिरन नाही इस पंक्ती के माध्यम से कबीर ने कहना चाहा है कि प्रत्ते कारे के लिए मनुश्य को एकाग्र चित होना चाहिए हमारा मन भक्ती के समय यदि दसो दिशाओं की ओर गुमता रहता है तो ईश्वर्व के भक्ती में एकाग्र चित नहीं होता ऐसी भक्ती व्यर्थ हो जाती है प्रश्नतीन कबीर घास की निंदा करने से क्यों मना करते हैं पड़े हुए धुए के अधार पर स्पश्ट कीजिए उत्तर हमें कभी भी किसी को निर्बल या कमजोर नहीं समढ़ना चाहिए क्योंकि घास का छोटा सा तिंका भी यदि आंख में पड़ जाए तो कश्ट दायक होता है कबिर घास के तिनके के माध्यम से ये संदेश देना चाहते हैं कि हमें समाज में रहने वाले छोटे से छोटे व्यक्ति को भी कमजोर नहीं समझना चाहिए क्योंकि यदि वह शक्ति प्राप्त कर ले तो हमें गहरा अगात पहुचा सकता है प्रश्न चार पन्युष्य के व्यवार में ही दूसरों को विरोधी बना लेने वाले दोश होते हैं या भावार्थ किस दोहे से व्यक्त होता है उत्तर जग में बैरी कोई नहीं जो मनशीतल होए या आपा को डारी दे दया करे सब कोई तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जुरूर बताएं हमारे इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें तता हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले बैल ऐकन को ज झाल झाल झाल